प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि शिक्षा क्षेत्र पिछले कई वर्षों से उपेक्षा का शिकार रहा है, जिसे वर्तमान सरकार ने बदलने का प्रयास किया है। आज युवा शक्ति के कौशल विकास व शिक्षा विषय पर आयोजित एक वेबिनार को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि सरकार ने आने वाले समय में युवाओं की मांग के अनुसार शिक्षा व कौशल विकास को नया रूप दिया है। प्रधानमंत्री ने कहा कि केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में पेश किए गए अमृत काल के बजट में युवाओं और उनके भविष्य को सबसे अधिक महत्व दिया गया है।
ये अमृत काल में देश के दो सबसे महत्वपूर्ण टूल्स हैं। विकसित भारत के विजन को लेकर देश की अमृत यात्रा का नेतृत्व हमारे युवा ही कर रहे हैं। इसलिए अमृत काल के इस प्रथम बजट में युवाओं को और उनके भविष्य को सबसे ज्यादा अहमियत दी गई है। हमारा एजुकेशन सिस्टम प्रैक्टिकल हो, इंडस्ट्री ओरिएंटेड हो, ये बजट इसकी नींव मजबूत कर रहा है। वर्षों से हमारा एजुकेशन सेक्टर रिजिडिटी का शिकार रहा। हमने इसको बदलने का प्रयास किया है। हमने एजुकेशन और स्किलिंग को युवाओं के एप्टीट्यूड और आने वाले समय की डिमांड के हिसाब से रीओरिएंट किया। राष्ट्रीय शिक्षा नीति में भी लर्निंग और स्किलिंग दोनों पर समान जोर दिया गया है। मुझे खुशी है कि इस प्रयास में हमें टीचर्स का बहुत सपोर्ट मिला।